हेलो स्टुडेंट स्वागत करुछे इस सुगा मैं काडेमी को ताही क्लास रे मैं देखेवा डिफरेंस बिट्विन वागनास लौ या लौ या लौ व इंक्रिजिंग स्टिर अक्तिविटी अन पिकॉक वाइजमन हाइपोथेसिस तो आगुरु दिटा थियोरिया में डिस्केशन करी छांदी तो इक लास रे स्पेशेली फोकस करी बागी ताहा विदे डिफरेंस काणा रही जी वागनास लौ पिकॉक वाइजमन हाइपोथेसिस माध्यारी तो वागनास लौ कहिला जेते विले इंकम जेते विले बढ़ी थ किन्दु पिकॉक वाइजमन हाइपोथेसिस काणा को जी उडे स्टेब लाइक स्टॉक्ट्यर रही बागी रही जी तो इद फिरे बैसिक दिफरेंस रही जी देखी वागनास लौ जीज बेस्ट अन अबजर्वेशन धेट as an economic growth people demand more public services and thus public expenditure rises तो वागनास लोगान को हुँची जिते विले economic growth करी थाई तो लोको माने public service demand करी थाँदी अधिका public service demand करी थाँदी विभिन्नपकार माने राष्ता है लाकी hospital, school, college इसो बुजिनसर डिमांड जिते विले बड़े तो सही साबरे public expenditure मध्या बड़ी थाई खर्चा, सरकार अगरा खर्चा बड़ी थाई तो इटा वागनास रोगानास रोगा हुची किन्ट पिकोग-वाइजमेन hypothesis करी थाँदी पिकोग-वाइजमेन hypothesis explain that public expenditure does not rise smoothly but in jumps especially during war, emergency or economic crisis पिकोग-वाइजमेन hypothesis करी जिते वले किछी क्राइसिस आशूची कि नेचुराल डिजास्टर जिते वले आशूची जिते वले हठात बढ़ी आऊची expenditure शेटा बहुत दिना परजनता constant रहुची स्मूद मेनारे न होईगे कुटे step-like structure होई थाई then second one is वाइजनस theory is demand driven from society while पिकोग-वाइजमेन is crisis driven from state response तो लोकमानकर demand कुण नेगी ही public expenditure इंक्रीस है थाई according to वाइजनस law, वाइजनस theory किन्द पिकोग-वाइजमेन हिसाब रे जेते विले कुटे crisis आशी थाई से crisis ही साबर ही public expenditure ग्रोग करी थाई तो crisis drive कोरू छी वाइजनी की नोची public expenditure को according to पिकोग-वाइजमेन hypothesis then third one is वाइजनस focuses on income growth and structural changes while पिकोग-वाइजमेन focuses on political economy and public finance adjustment तो वाइजनर बेसिकर फोकस करी थिले कि income growth और जो structure change हो छी विविनन प्रकार public service प्रदान करीबा पाई वा infrastructure development पाई public expenditure increase करी थि किन्दो पिकोग-वाइजमेन फोकस करी थिले बेसिकरी politics को नहीं की crisis को नहीं की वार को नहीं की public expenditure ग्रोग करी थाई then next is वाइजनस law implies a steady increase वार पिकोग-वाइजमेन शोज जॉज जॉज जॉब आप्टर क्राइसिस और ये new higher level of spending तो अमारो जो पिकोग-वाइजमेन था स्टेब लाइक structure रे ग्रोग करी थाई किन्दो वाइजनस law थाई धिरे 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 गुटे smooth manner रे बड़ी थाई जिते विले परकेपिता इनकाम बढ़ुची जिते विले public expenditure रे stable like structure रे ना बढ़ी की गुटे smooth manner रे बढ़ुची according to Wagner किन्दो पिकोग-वाइजमेन hypothesis हिसाब रे गुटे बढ़ी जाओची किची समया constant रहला पूनी बढ़ीला किची समया constant रहला पूनी बढ़ीला किची समया constant रहला तो इम दे stable like structure रे public expenditure रबुची तो पूनी बढ़ीला किची समया constant रहला पूनी बढ़ीला पूनी constant रहला तो इस stable like structure हबो देन फिफ्थ वान इज Wagner's love feed long term economic trend Wagner's टा long term growth कू देखो जी कारणको रे consistent rate रे gradually public expenditure रबुची infrastructure development हो जी because of economic growth और increase in national income income जीते लो बढ़ुची सब जीन्स पूनी बढ़ीला धिरी धिरी ग्रुची तो पूनी लंग term economic trend कू Wagner's lot आवे सिकरी fit करुची किन्तु पिकोग वाईजमेंट आकोटे short term fiscal behavior देखो जी कारणको जीते बले crisis हो जी सिते बले ही public expenditure बढ़ुची से टाम रहीं बढ़ुची ता प्रे constant रोँची तो जीते short term behavior को हीन्स करुची पिकोग वाईजमें hypothesis So these are the basic difference between the Wagner's law and पिकोग वाईजमें hypothesis So that's all for this class Thanks for watching this video पिकोग जीते बले ही तो